करने बेज़ेड होजा शुरूर। माकर इन्हें हजारों चक करतेंगे। हम जंके ठब कर च्रफ तब है हम में तम नहीं पीशे भटेंगे हम। बेज़ेड बेज़ेड होजा शुरूर। तो हेलो मेरे दोस्तों तो क्या हल चाले आप लोगे। तो मैं सबसे पहले ठेंक्यू कहना चाहूंगा मेरे दोस्त बीवी एक्स्क्रीमर को जो उसने अपने चैनल में मुझे आज आने दिया। बहुत इंट्रिस्टिंग टॉपिक पर हम दोनों बात कर रहे हैं और आपने थमने देखकर ये वीडियो को चॉइस किया है एंट साथे साथ वीडियो के सुरूफ होने से पहले ही में एक डिस्क्लेमर आपको दे देना चाहता हूं कि दोस्तों देखिए ये जो हम सोगन स्टील के टॉप 10 ब्लेडर चुलने जा रहे हैं अगर मैं जानता हूं कि आप लोगों ने सोगन स्टील बहुत लोगों नहीं देखी होगी और देखी वीडियो तो वह बहुत कम लोगी होंगे तो फिर भी जो लोग देखें उनको मैं कहें दू अगर आपका फेवरिट ब्लेडर हमारे लिस्ट में नीचे की तरफ रहे पोजिशन पर तो प्लीज दुकिंग मत होना सबके चोईस अपने अपने होते हैं मैंने और दीवी एक्स्क्रीमर ने ऐसा लिस्ट चॉइस किया है अपना चॉइस कोमेंट बोक्स में बूह सकते हैं. तो चलो, अब मेरे मीरा पाद सुड़ करता हूं. तो ब्लेडर ममर फेर में हमारे तो ब्लेडर है उसका नाम है एड उना बोरा और यह हमारे सोहन स्टील में 1 एपडिज़न में भी दिखाय गया था और यह काइट उना प अच्छा से कर लेता है और इसका वेबलेट का नाम है औरोची हाँ आपको नाम थोड़ा अजीब लग रहा होगा लेकिन इसा ही नाम होता था तो यह ब्लेडर बहुत ही बग्या ब्लेडर है अगर आप इसको लुकिन के जाएं तो यह बहुत अच्छा प्संद भी हो सकता है हैंसम ड्र भी है लिकिन भाषब चाहेगा इसलिए मैंने इसको नमबर 10 में लगा यह नमबर 9 काइट नवरा काई नवरा भी बेवलेट की शगन स्टील सीरीज का मोने तो मेन केरक्टर है इससे भी बेवलेट के बारे में काफी कुछ नॉलेज भी है और अगर हम इसके स्पाइनल स्प्लैश साथ साथ साइंग रॉन स्पेशल मुब भी योस्कर तकता है जिसका नाम है स्पाइनल क्रश और कह सकतो कि यह काफी चप ब्लेडर है साथ साथ इसकी पुर्शनलिटी काफी कदरनाक है और यह बैस्ट विक प्रिस की बात करें तो इसने अतनी सीरीज के और काफे सारा इच्छे च्छे मैशेश जीते हैं उसने टेकन उसके को तक कर दिया है साथ इसार और भी बहुत सब्लेडर को बुड़क कर देश चुका है और यह जो नवर का बीग बड़र है और साथ यह काफी कमाल का वे ब्लेडर है जिसके बिसे बॉइस निसमें नमबर 9 पर जगह बनाता है तो गरिस ब्लेडर नमबर 8 में जो ब्लेडर है उसका नाम है योशियो और यह भी बहुत ही ताकतबर ब्लेडर है और इसका जो ब्लेडर का नाम है वह बैंडिड गोलम और इसका बिद्विश पीरिड कहा जाए तो यह दिखने में कुछ ऐसा है अब दे प्रिंश लाइप इसको तो सकता है और इसमें बहुत सारे ब्लेडर को हराया भी था और काइट उना वोड़ा को भी इसने हराया था इसलिए मैंने इसको नमबर एप पोजिसमें नमबर 7 रैन कुरुनाई रैन कुरुनाई दी शोकुन स्टील सीरीज के काफी अच्छी पूफ किया और वो सारे ब्लेडर को अब हँडा सकती है और उसके ब्लेड के बात कर नहीं से पिनिक्स और इसका टाइब है और इसका एलीमट है तो कर सकतो कि वह फायर है उसके स्पेशल मुव का नहीं मौल्टन विंग जो कि काफी स्टॉंगस पैशल मूव है और इसने श और ब्र दांगे सटायल होई किया जब कर दो सकती है सोगत नंबर last on नमबर 6 पोजीशन पर है सो नमबर 6 पोजिशन पर हमारा जो ब्लेडर आता है उसका नाम है टकान इसके और इसको मैंने करेक्टर की तोर पर बहुत बार अपने चैनल में यूज कर भी एक से उसकी और इसान डाल जाओंगे तो इसका फैंद्ब बन जाओगे गैरंटी देता हूं और इसने बहुत सारे ब्लेटर को हरा चुका है और अपने स्पेशल मूब ये बहुत कमी यूज़ करता है क्योंकि अब उसका स्पेशल मूब बहुत ही खतरनाक है और ये बहुत ही स्ट्रॉंगेस्ट बेडर है और जीरो कुरगाने को भी ये बहुत बराबरी की ठककर दे चुका है इसलिए मैंने नंबर सिक्स पॉसिशन पर इसको जगा दिया है नंबर फाइव शिनोबो हिरोएन शिनोबो हिरोएन श्ट्रकों स्टील सीरीज का बहुत दो मेंन केरेक्टर है वो सच में काफी कमाल का बेब बलेडर है अगर हम इसकी बेबलेड की बाहुत करे तो उसके रहता है हर एक मैसिस के दौरान और अकर हम बात करें उसके स्पेशल मुव्स की तो इसके स्पेशल मुव्स के नाम है फैंटेम फायर शॉट ब्लेजिंग राइंग शुट और साथ सूपर वर्णिंग अपरकर जिसे कई सारे हमले वह यूज़ कर सकता है साथ इसाथ वह शुर स्पेशल सीरेश का एक यह इंपोर्टन कैरक्टर है जिसकी बिझसे वह इस लिस्ट में नंबर फिट पोजिशन पर जगा बनाता है तो नंबर फ़ॉर्ण में जो प्लेडर आता है उस ब्लेडर का नाम है कीरप और कीरा का जो बेव रेड़े verdक en a ने और इस डीए ने आप और्गनाइज किया था दोजी और टीम गार्सियाज ने और यह बहुत ही खतरनाक और गनाइज जैसन थी फिर से ब्लीडर को खरब बनाने के लिए और यह उसका टॉपेस्ट बेडर था और इसका ब्रेव लेड का ना ग्लाडियेट और बहामूट और यह बहुत ही डार्क टा फ़िये बहुत खतरनांक है। इससे पहले वे एक वेव लेट और भाफिमेटर को तोडिया था। और अगर आप इसको ब्रिट विस्ट यानि की स्पीरिट देखना चाहें तो ग्लाडियाटर वहां मुद्ध कुछ ऐसा दिखता है वहती डेंजरेस और खतरनाक तो यह गार्गोयल है और यह तो बहुत खतरनाक होगा भी और इसी बज़े से यह हमारे टॉक फोर पोजिशन पर जगा बना लिया है नमबर थड जाहिरो कुरोगाने जाहिरो कुरोगाने श्योकुन स्टील सीरीज का सबसे कंमाल का ब्लेदर है उसने अतनी सीरीज के अंदर उसने आपको कई बार कूप भी किया है और अगर हम उसके बेड़ की बात करें तो उसके बे का नम है समुरा इफरे वह का टैक्ट है यह बेबलिड सादि हम इसके अलीमेंट की बात करें तो इसका आलिमेंट है फायर और इसके स्पिरेट की बात करतो जो स्पिरेट है वो सच में बहुत ज़रा स्ट्रॉण है जूंकि उसका ओनर जाहिरो इस सीरीज का में न केरेक्टर है और अब मुल्व के स्पेशल मुच कि बात करें तो तो उसके special moves के काई सारे strongest special moves वो यूज़ कर सकता है जैसे की shooting star crash, burning uppercut, diving crash और भी बहुत सारे attack वो यूज़ कर सकता है साथ ही उसकी जो personality है वो एक्दम जिंगा की तरह ही है अब हम उसके बेवर्लस की बात करें तो उसने बहुत सारी matches जीती है अपने सीरीज के अंदर और जितने भी इस प्रिस्ट में Blades है उनमें से जानातर Blades को जायरोने हादाया ही है और उसने साक्यों जैसे Blades को भी तक कर द है तो नमबर सेकंड बाई जो ब्लेजर है वो इससे भी जाना स्क्राम है बारी है नमबर टू की और अभी रहसे में ब्लेडर आने वाला है दिल थाम के पैटिए थ्री टू वण तो यह हमारा ब्लेडर है सैक्यों और गाइस सैक्यों सोगें स्टील का ड्राइगन एम्पिर का बेवलेड का नाम है इस जड़ ब्लैग ड्राइगन और सुगें स्टील में सबसे ज़्यादा थाकतबर ब्लेडर रही है कहा सकता है यह जहां से तो नहीं दिखा गया है तो साइड जिंगा हार जाता साइड लेकिन दिखान नहीं गया है तो इसको लेकर अफसोंस करना ही ठीक होगा तो यह बहुत ही ठाकटवर ब्लेडर है गाइस और इसका जो ड्रैगन है जिट ब्लैगन बेवलेड यह रिवास रोटेशन बेवलेड है जिसकी वजह से ज्यादा लॉंग बैटल ना करते हुए ही यह अपने ओपोनेंट को स्टेडियम के बाहर कर सकता है और यह अ स्टेटिजी देखके ही इसको तू नंबर पोजिशन में जगा दिया है अब नंबर वन पर जो ब्लेडर आता है मुझे ने लिटा कि किसी ने उसे गेस्ट किया होगा क्योंकि किसी को तो पता भी नहीं कि वह इस लिस्ट के अंडर होगा तो कि उसका नम है जिंगा हगाने जी हाँ जिंगा को इसलिश में जरूर पोजिशन देना ही था वो भी नंबर वन रैंक पर क्योंकि वह शकुन स्टील में सिर्फ तीन एपिसोड के लिए आया था और उन तीनी एपिसोड में उसने काफी कमाल का परफर्फरमेंस दिया साथे साथ इसने बहुत साड़े बट जो इसके तावर था उससे शकुन स्टील के अंदर वो काफे जड़ा बर गिया था जिसकी वर से वह इस दिसमें नंबर वन पर है और वह उसके बात करें उसके बेवलेट की तो इसके बेवलेट का नम है समुराइपेकरस और इसके स्पेशल मूप का नम है गैलक्सी नोवा और समुराइपेकरस भी एक अटेक टैप बेवलेट है और इसका अलिमेंट है गौड जी हाँ वो गौड लेवल का बन गया था शकुन स्टील के से रेस के अंदर उसकी इतनी जो पावर थी वो बाकी बेवलेटस से काफे जड़ा स्ट्रॉंग थी जिसकी पर इस लिसमें न लेकिन उसको छोड़कर भी मैंने एक नया चैनल ओपन किया है जिस चैनल का नाम है योर एनमे गाई लेकिन सेगंड चैनल में है तो इसे जरूर करना मेरे सेगंड चैनल को लिंक डिस्किप्शन में रहेगा तो प्लीज जाके मेरे सेगंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना यह बहुत अच्छे से आप लोग याद भी रखना तो आपके लिए मेरा यही ख़बर था दोस्तो तो तब तक के लिए गुडबाई ज़रू सब्सक्राइब करना मेरे सेकेंड चैनल को तो फिर से मलकात होगी वीवी एक्स्टीमर और मेरे साथ कभी किसी और कॉलेब वीडियो में तो तब तक के लिए गुडबाई गाईज तो हाँ यार यही ते आमारे आज की कॉलेब वीडियो हम होव करते हैं को एफ आपको फूलागा रगा हो और अगर आपको फूलागा हो तो इस वीडियो को लाइक कर दिना और जो भी शागन स्थील नहीं दिखाए तो जाके ज़रूर शागन स्थील को एक बार चेकाउट तो फिर जो भी चैनल पर नहीं चैनल को सब्स्राइब करो यह अन्यमिक आएक चैनल का लिंग को डिस्क्रिप्शिम में मिल जाएगा जाके उससे भी बाच एक आउट करके सब्स्राइब जबूर कर देना तो फिर मैं मिलता हूं आप से एक लिए बुड़ो में तब तक के लि